स्टार प्लस के टीवी शो ghum hai kisikey pyaar के अपकमिंग ट्रैक में हम यह देखेंगे कि सावी को कॉलेज में पढ़ाई करने से रोकने के लिए एक बड़ी साजिश रची जाती है, जहां पर सावी और ईशान की तकरार होती है। होता कुछ यूं है कि सावी कॉलेज में पढ़ाई के लिए आती है, जहां पर कॉलेज में क्लास अटेंड करने से पहले ही सावी का बैग लेकर एक लड़का भाग जाता है। सावी उसका पीछा सिक्स्थ फ्लोर तक भी करती है, लेकिन सावी को वो लड़का नहीं मिलता है और ना ही सावी को अपना बैग मिलता है, जिसकी वजह से सावी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। फिर सावी अपना क्लास करने के लिए आती है, जहाँ पे ईशान बोलते हैं कि अगर आपको क्लास करना है तो क्लास करने के टाइम पे आया कीजिए, फर्स्ट क्लास में ही इतनी लेट है। तो वहाँ पर सावी को क्लास में एंटर होने की परमिशन नहीं देते हैं ईशान, जिस पर सावी बहुत ही ज़्यादा सैड हो जाती है और अपनी सारी कहानी बताती है बताती है कि आखिरकार उनके साथ क्या कुछ हुआ। लेकिन ईशान को ये सारी कहानी झूठी लगती है और बोलते हैं कि मनगढ़ंत कहानियाँ ना बनाएं। इसी के साथ में सावी अपनी बातों पे ट्रस्ट करने के लिए ईशान को कन्विंस करती है, जहां पे कॉलेज के कुछ स्टूडेंट और ध्रुवा ये बताती हैं कि सावी का बैग तो यही है, सावी सब झूठ बोल रही है और सावी अपना बैग वहां पर देख के बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाती है। वहीं वो स्टूडेंट्स ये बताते हैं कि सावी जानबूझ के ऐसा कर रही है क्योंकि सावी को आपकी क्लास बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है, जिसके बाद ईशान का गुस्सा फूटता है और ईशान सावी को आने से मना कर देते हैं। वेल, अब होगा देखना काफी इंटरेस्टिंग कि सावी के खिलाफ रची गई इस साजिश का सामना कैसे करेगी सावी। क्या लगता है आपको, हमें कमेंट्स के जरिए जरूर बताएं। साथ ही ऐसे और तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें।